नमस्कार, PCP Prince Sikar से मैं डॉक्टर पीयूष सुंडा और मेरे साथ हैं नीरज अग्रवाल सर, और फिर से आ चुके हैं एक बेहतरीन वीडियो के साथ JEE मेन 2023 और JEE एडवांस 2023 के सभी क्वालिफाइड स्टूडेंट्स में आजकल एक ही नाम चल रहा है और वो है जोसा।
नमस्कार। जोसा जोसा।
जोसा तो बच्चों में बड़ा उत्साह है, साथ में जिज्ञासा है कि josaa counselling के माध्यम से कैसे चॉइस भरी जाए, क्या डेट शेड्यूल है, कैसे डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट, किन किन डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है और क्या राउंड्स होंगे। तो नीरज सर प्रोसीड करें, josaa counselling के बच्चों के लिए क्या क्या प्रोसेस है और आज के वीडियो में आप क्या क्या बताने वाले हैं।
बिल्कुल डॉक्टर साहब, डेली इस टाइम पर काउंसलिंग का दौर चल रहा तो डेली पंद्रह बीस फ़ोन कॉल आते हैं बच्चों के कि सर क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, हाँ वीडियो क्यों नहीं बनाया, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, तो जो भी बच्चों के सवाल थे वो सारे इसमें समेट लिए गए हैं।
जी जी। वीडियो अभी तक क्यों नहीं बनाया आपने? जी समेट लिए गए हैं और चलते हैं फटाफट। लंबी डिटेल्स हैं, कोशिश करेंगे शॉर्ट में पूरा करने की। जोसा की फुल फॉर्म जानने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, लेकिन 118 इंस्टीट्यूशंस में joint seat allocation authority JoSAA के द्वारा अभी काउंसलिंग का दौर चल रहा है और 2023-24 में तेईस IITs, इकतीस NITs, IIEST और 26 IIITs और 38 अदर GFTIs के लिए सीटों के अलॉटमेंट का दौर इस वीडियो में होगा।
देख सकते हैं कि कौन स्टूडेंट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं, जिन बच्चों ने ट्वेल्थ पास कर लिया और JEE मेन के एग्ज़ाम दे चुके हैं वो
और क्लियर कर चुके हैं, क्वालिफाई क्वालिफाई बच्चे सभी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, बिना क्वालिफाई के नहीं कर सकते।
क्वालिफाई कर,
तो NITs, IIST, IIITs और GFTI के लिए तो JEE मेन क्लियर होना चाहिए और IITs के लिए JEE advance clear होना चाहिए।
JEE advance clear होना चाहिए।
JEE एडवांस के माध्यम से कई और इंस्टीट्यूशंस में भी एडमिशन मिलता है, लेकिन उनके फॉर्म अलग भरे जाएंगे।
बिल्कुल।
आज ये वीडियो केवल जोसा को फोकस करके किया गया। पहले हमने एक वीडियो पहले से बता रखा है जिसमें JEE मेन के अलावा, JEE एडवांस के अलावा कौन कौन से फॉर्म भरे जा सकते हैं अदर इंस्टीट्यूशंस के लिए।
बिल्कुल।
आप देख सकते हैं यहाँ जो डिटेल्स बताई जा रही हैं वो सारी JEE मेन और JEE एडवांस के थ्रू अलॉटमेंट की बताई जा रही हैं और JEE एडवांस के थ्रू केवल IITs की बताई जा रही हैं। कई और भी इंस्टीट्यूशंस हैं जहां JEE एडवांस की रैंक से एडमिशन मिलता है, लेकिन उसके लिए अप्लाई अलग से करना होगा।
अलग से।
जोसा की काउंसलिंग में यही इंस्टीट्यूशन शामिल है। तो सारी इंस्टीट्यूशन की डिटेल अपन पहले भी बता चुके हैं, बार बार बता चुके हैं। और इधर आ जाइए,
ये IITs और NITs देख सकते हैं कि 23 IITs, यहाँ पर IIT बॉम्बे, दिल्ली, मद्रास, कानपुर, खड़गपुर, रुड़की, गुवाहाटी, ये टॉप सेवन पुरानी IITs हैं। बी ए
लेकिन आज अकल सेवन के बाद वाली भी अच्छा करने लग गई हैं जी।
अच्छा करने लगी है। BHU काफ़ी पुराना कॉलेज है, लेकिन IIT इसको बाद में बनाया गया था।
तो IITs, NITs की डिटेल्स यहाँ पे आप देख सकते हैं, GFTIs की भी देख सकते हैं, गवर्नमेंट फंडेड टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस भी यहाँ काफ़ी सारे दिए हुए हैं, इनका भी लेवल बहुत अच्छा माना जाता है। और इधर 2022 के अनुसार चौवन हज़ार चार सौ सतहत्तर लगभग पचपन हज़ार सीटें इस साल कुछ बढ़ी हुई मिलेगी। नया सीट लोकेशन जो नया सीट मैट्रिक्स है वो जोसा की वेबसाइट पे अवेलेबल रहेगा।
बिल्कुल, आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और पूरी फाइल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर भी अवेलेबल हो जाएगी।
और ये जोसा की काउंसलिंग का शेड्यूल आ चुका है उन्नीस तारीख से रजिस्ट्रेशन एंड चॉइस फिलिंग।
बिल्कुल, उन्नीस उन्नीस तारीख से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है। जो बच्चे आर्किटेक्चर में जाना चाह रहे हैं उनके लिए रजिस्ट्रेशन 24 जून से स्टार्ट है। Mock seat allocation, mock seat allocation में जो भी अपन चॉइस फिलिंग करते हैं तो उसका एक टेंटेटिव आइडिया बता दिया जाता है कि जो आपने चॉइस फिलिंग की है उसके अकॉर्डिंग आपको ये कॉलेज मिल सकता है। इसके बाद अपन इसमें चेंज भी कर सकते हैं।
गुन उन्नीस तारीख से रजिस्ट्रेशन की शुरुआत है चॉइस फिलिंग की। Last date for registration and choice filling आ, आ चुका अट्ठाईस तारीख तक।
10 दिन के लिए विंडो ओपन है। 28 जून चॉइस फिलिंग की लास्ट डेट है। इसके बाद चॉइसेज में कोई भी बदलाव,
उसमें जिसने नहीं भरा वो चला गया बाहर, काउंसलिंग से बाहर हो जाएगा।
बिल्कुल
तो लास्ट डेट का ध्यान रखें। इसके दौरान आप रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं, चॉइस भी भर सकते हैं और मॉक सीट एलोकेशन भी होगा जिससे आप आइडिया ले सकते हैं। कुल छह राउंड्स हो रहे हैं यहाँ नीरज सर।
बिल्कुल IIITs के लिए टोटल छः राउंड है, NITs के लिए भी छः राउंड है। इसके अलावा NITs में जो वे, सीट्स वेकेंट रह जाती हैं उसके लिए एक स्पेशल काउंसलिंग राउंड होता है सी सेब, उसके बारे में भी डिटेल में अपन आगे देखेंगे।
इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज डिस्कस कर लेते हैं कि IIITs में अगर आपको सीट का विड्रोवल करना है तो सीट विड्रोवल है वो फिफ्थ राउंड के बाद में आप कर सकते हैं। उसके बाद में सीट विड्रोवल नहीं होता है IIITs का।
बिल्कुल, और
सिक्स्थ राउंड में फिर जो मिल गया वो मिल गया, डन है।
बिल्कुल, और जोसा की साइट पर विड्रॉल फॉर्म भी अवेलेबल है, तो उस विड्रॉल फॉर्म को अपने को फिलअप करना पड़ेगा।
NITs में आपको विड्रोवल करना है तो सिक्स राउंड के बाद भी कर सकते हो, क्योंकि NITs की खाली सीटों के लिए बाद में सीएसईबी का अलग से काउंसलिंग और चलता है खाली सीटों के लिए।
बिल्कुल, देख सकते हैं जोसा की काउंसलिंग प्रोसेस क्या क्या रहेगा। सबसे पहले अपने को चॉइस फिलिंग करनी पड़ेगी, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन रहेगा और उसके बाद मॉक सीट एलोकेशन होता है और फाइनली सीट अलॉट हो जाती है। सीट अलॉट होने के बाद भी अपने पास तीन ऑप्शंस होते हैं, एक फ्रीज का ऑप्शन, एक float option and slide option. Freeze option में ये होता है कि जो सीट अपने को अलॉट हुई है अगर अपन उस सीट से सेटिस्फाइड हैं तो अपन फ्रीज ऑप्शन कर दें और वो सीट अपनी कंफर्म हो जाएगी, बर्फ जमा दी जाएगी और वो सीट कंफर्म है।
बर्फ जमा दे सीट की। <laughs> फ्लोट ऑप्शन आ गया तो अगर मान लीजिए फ्लोट में है कि जो आपको सीट मिली है है ना, वो तो आपको स्वीकार्य है, लेकिन आपको इससे ऊपर का ऑप्शन मिलता है तो वो दीजिए मुझे, तो आप फ्लोट कर सकते हो, है ना।
बिल्कुल
और फ्रीज स्लाइड के अंदर आपके पास ये है कि सीट को तो आपने एक्सेप्ट कर लिया, लेकिन ऊपर की चॉइस अगर सेम कॉलेज में मिलती है तो दे दी जाए,
बिल्कुल, तो फ्री फ्लोट और स्लाइड ऑप्शन में जो सीट आपको मिली है वो सीट तो आपकी फिक्स हो जाती है और ऊपर हायर प्रीफरेंस में अगर कोई सीट अलॉट होती है तो वो मिल जाएगी, अदरवाइज जो मिली हुई है वो सीट ही आपकी कंफर्म रहेगी।
वो आपकी रहेगी।
बिल्कुल, इसके बाद ये सारे ऑप्शंस के बाद डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन होता है और कॉलेज में जाकर रिपोर्टिंग हो जाती है।
रिपोर्टिंग हो जाती है। अब कॉलेज में जाने से पहले पूरा प्रोसेस एक बार डिटेल में आपको और बता देते हैं। यहाँ पे जोसा की वेबसाइट दे रखी है, josaa dot nic dot in, और online registration and choice filling का ये बॉक्स यहाँ पे आ रखा है। उसके बाद में आप आगे जाइए और यहाँ पे आपके पास आ जाता है चॉइसेज अवेलेबल। जो भी अवेलेबल चॉइसेज हैं आप ऑल चॉइस इंस्टीट्यूट टाइप में कर दें, नेम में कर दें, एकेडमिक प्रोग्राम में कर दें, सारा का सारा डिटेल्स आपको ओपन हो जाएगा। अब देखिए ये डमी कैंडिडेट ने यहाँ रजिस्ट्रेशन कर दिया है, गुज्जर लापुड़ी साई वेंकटा हिमा वामसी। गुजर लापुड़ी या अपन देसी भाषा में अपन कहें तो लापुड़ी गुजर भी कह सकते हैं।
लापुड़ी गुजर
इन्होंने रजिस्ट्रेशन कर दिया है और चॉइस फिलिंग का प्रोसेस शुरू कर दिया है। यहाँ सारी चॉइसेज आ जाएंगी। अगर आप JEE एडवांस में क्वालिफाई नहीं है तो आपको N I Ts, triple I Ts, G F T Is की भी चॉइसेज दिखेंगे।
लिस्ट लिस्ट मिलेगी, बिल्कुल
अदरवाइज एडवांस में क्वालिफाई है तो आपको सारी चॉइसेज मिलेंगी।
सारे कॉलेज की लिस्ट यहाँ पर देखने को मिलेगी।
तो बढ़ते हैं आगे लापुड़ी गुजर के साथ, गुजरी गुजर लापुड़ी साई वेंकटा हिमा वामसी के साथ अगले चरण में। उसके बाद में प्रोग्राम में आप देख सकते हैं बहुत छोटी छोटी बातें हैं लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। Choice filling and locking and filling the desired discipline. आप ऑल ऑप्शंस देकर कॉलेजेस का अपना टेंटेटिव लिस्ट है उसके अनुसार चॉइस बना सकते हैं और उसके बाद चॉइस को अप डाउन भी कर सकते हैं, यहाँ पे हटा भी सकते हैं।
बिल्कुल आप अपनी रैंक के अकॉर्डिंग टेंटेटिव आइडिया रखें कि लास्ट ईयर इनमें कौन से कॉलेज मिले हुए हैं और उन कॉलेज की चॉइसेज अपन भरते वक्त ध्यान रखें, कोई ऐसा नहीं हो कि कोई लो प्रीफरेंस वाली लो कॉलेज अपन हायर प्रीफरेंस में भर दें।
लो प्रेफरेंस की ब्रांच या कॉलेज आपने अगर ऊपर भर दी है तो ऊपर से सीट अलॉटमेंट शुरू होता है।
हाँ
फर्स्ट मिल रहा है नहीं, सेकंड मिल रहा है नहीं, थर्ड मिल रहा है नहीं, फोर्थ मिल रहा है।
बिल्कुल।
आ, बच्चे का अगर कोई कमजोर चॉइस भर दिया और फोर्थ मिल रहा है, ओके, अब वो नीचे की तरफ जाएगा ही नहीं, वहीं पे रह जाएगा।
तो बिल्कुल जोसा की साइट पर सीट मैट्रिक्स में जाकर लास्ट ईयर का सीट मैट्रिक्स जरूर देखें कि अपनी जो रैंक बन रही है उस रैंक के अकॉर्डिंग अपने को कौन सा कॉलेज मिल सकता है।
लास्ट ईयर आपकी रैंक के plus minus twenty percent rank, plus twenty percent rank, minus twenty percent rank पे जो अलॉटमेंट हुए हुए हैं सबसे ज़्यादा आप उन्हीं को फोकस करें, उन्हीं में से कुछ आपको मिलने की संभावना ज़्यादा रहेगी।
बिल्कुल माइनस ट्वेंटी परसेंट। बिल्कुल
ट्वेंटी परसेंट गैप है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है, इसलिए उनमें फिर आप अपनी चॉइस की प्रेफरेंस पे सबसे ज़्यादा फोकस करें।
बिल्कुल बिल्कुल उसका बढ़िया तरीके से एनालिसिस करें और चॉइसेस भरते वक्त खूब सावधानी रखें, कहीं ऐसा नहीं हो कई बार चॉइसेस गलत भर देते हैं तो कोई अच्छी रैंक होने के बावजूद भी बच्चा अच्छे कॉलेज में नहीं जा पाता।
मान लीजिए आपने फर्स्ट सेकंड थर्ड चॉइस ऐसी भरी है जो बहुत हायर रैंक पे मिलती है और फोर्थ ऐसी भर दी जो बहुत कम रैंक पे भी मिल जाती है। अब आपको सीट अलॉटमेंट शुरू हुआ, फर्स्ट नहीं मिल रहा, सेकंड नहीं मिल रहा, थर्ड नहीं मिल रहा, फोर्थ डन हो गया।
और वो फोर्थ मिल जाएगा,
अब मान लीजिए आपके रैंक के अनुसार ऊपर के तीन चॉइसेज आपको भविष्य में भी नहीं मिलने, तो आपका वो अलॉटमेंट फाइनल हो गया, आपको पछतावा हो सकता है।
फाइनल हो गया। अगर अपन नेक्स्ट राउंड में भी जाते हैं तो नेक्स्ट राउंड में नीचे वाली प्रीफरेंस चेक नहीं की जाती, ऊपर वापस ऊपर से शुरू होती है और उसमें अगर कोई अवेलेबल होगी तो वो मिलेगी।
वापस ऊपर से शुरू होती है काउंटिंग। अब सीटों का आप रीअरेंजमेंट भी कर सकते हैं। देखो तीर का निशान ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, ऑप्शन को मूव अप डाउन कर सकते हैं, आप ऑप्शन को हटा भी सकते हैं।
और इसके साथ साथ आप देख सकते हैं, आप चॉइस में आपको अगर शिफ्ट करना है, वहाँ वन बाय वन ऊपर नीचे हो रहा है, यहाँ सौ नंबर की चॉइस की जगह एक सौ ग्यारह नंबर पे इसको ले जाना चाहते हो तो सीधा आप डायरेक्ट मूव कर सकते हो। उसके बाद में चॉइस रीअरेंज करने का ऑप्शन है, आपने यहाँ पे चॉइस भर रखी है, चार नंबर को आप ग्यारह नंबर पे ले जाना चाहते हो तो वो चॉइस रीअरेंज कर सकते हो।
तो वहाँ से भी अपन ले जा सकते हैं। इसके बाद मल्टीपल डिलीशन है, अगर कई सारी चॉइस को एक साथ डिलीट करना चाहें तो वो भी अपन कर सकते हैं। फिर लॉक चॉइस है कि अपन जैसे 10 दिन काउंसलिंग चलेगी तो ज़रूरी नहीं कि अपन एक ही दिन सारी चॉइसेज को फिलिंग करते हैं। पहले दिन अपन ने 10 चॉइस भर दी तो वहीं पर अपन छोड़ सकते हैं। यहाँ पर लिखे हुए दो options, I agree to lock my choices and I will lock my choices later. Suppose करो उन-, 19 तारीख को चॉइसेज भरना स्टार्ट हुआ है तो 19 तारीख को अपन ने 10 ही चॉइस फिल की है, तो उसके बाद अपन वहां से लास्ट में लॉग आउट कर दें तो वो दस, 10 चॉइस अपनी सेव हो जाएंगी।
ध्यान रखें 28 तारीख को अगर आप लॉक कर चुके होते हैं पहले तो इट्स ओके, नहीं तो ऑटोमेटिक लॉक हो जाता है, इसलिए लॉक करने की जल्दबाजी नहीं करें। वेरी इंपॉर्टेंट, लॉक करने की जल्दबाजी नहीं करें, पूरा आप संतुष्ट हो जाते हैं चॉइस से।
बिल्कुल, हाँ
बिल्कुल इतनी सारी कॉलेजेस हैं, इतने सारे ऑप्शंस हैं, इसलिए आप लॉक करने की जल्दी नहीं करें, आप भूल जाएंगे तो भी ऑटोमेटिक लॉक हो जाएंगे।
हाँ, लॉक तो ऑटोमेटिकली हो जाएगा, तो लॉक की तो जरूरत ही नहीं है करने की।
आप देखिए, आप इधर देखिए कि, अ, स्टेप फाइव जा रहा है, main counselling round will start from here. आपको सीट अलॉट हो गया, बहुत बहुत बधाइयाँ, सीट अलॉट हो चुकी है। फ्रीज, फ्लोट एंड स्लाइड का ऑप्शन आपके पास दिया हुआ है, तीनों चीज़ें आपको बताई जा चुकी हैं।
बिल्कुल, इसके
फ्लोट में आप देख सकते हैं बोल्ड करके किसी भी ऊपर की इंस्टीट्यूट में जा सकते हो, लेकिन स्लाइड में आप उसी इंस्टीट्यूट में ऊपर आपने चॉइस भरी है तो ही है।
ऊपर जो चॉइसेस भरी हैं उन्हीं पर जा सकते हैं अपन,
और अगर उस कॉलेज की फर्स्ट चॉइस आपको मिल गई फिर आप स्लाइड का ऑप्शन कर रहे हैं तो वहां पे आगे कुछ नहीं रहेगा।
आगे कुछ नहीं है। इसके बाद जैसे ही अपने को सीट अलॉट हो गई, अपन ने फ्रीज, फ्लोट या स्लाइड का ऑप्शन काम में ले लिया। उसके बाद अपन ने जैसे ही इन तीनों ऑप्शंस में से कोई एक ऑप्शन काम में लिया है, इसका मतलब अपन ने जोसा ने जो सीट अलॉट की है वो अपने को एक्सेप्ट हो गई है। एक्सेप्ट होने के बाद डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन होगा, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने पड़ेंगे अपने को, और डॉक्यूमेंट्स अपलोड, अपलोड होने के बाद वहां पर सीट एक्सेप्टेंस फी अपने को सबमिट करनी पड़ेगी।
फीस जमा करानी पड़ेगी, ध्यान रखें सभी प्रकार की reserve categories, general, E W S, O B C, N C L, non creamy layer, S C S T, P W D, इनके सभी बच्चों की बीस हज़ार रुपये फीस होगी और बाकी की, अ, बाकी सभी के लिए चालीस हज़ार रुपये फीस है। अगर आप भविष्य में अपनी सीट को, अ, विड्रॉ करते हैं तो चार हज़ार रुपये जोसा रजिस्ट्रेशन का काट लेगा। पीसीपी की भी रजिस्ट्रेशन फीस चार्ज आ रही है, जोसा की भी रजिस्ट्रेशन फीस चार्ज आ रही है, वो अगर आप विड्रॉ करते हैं तो काट ली जाती है।
बिल्कुल,
और ये जोसा की रजिस्ट्रेशन फीस है, बाकी फीस जो आपकी जमा होती है वो संबंधित कॉलेज की फीस से एडजस्ट हो जाती जाती
कर ली कर ली जाती है। ये स्पेशल काउंसलिंग राउंड है। NITs में जो छः राउंड के बाद जो सीट्स वेकेंट रह गई उसके लिए सी सेब एक स्पेशल काउंसलिंग राउंड चलता है। उसके लिए वापस से चॉइसेज फिलिंग की जाती है, वापस फॉर्म भरा जाता है, नए सिरे से सारी प्रोसेस स्टार्ट होगी।
नए सिरे से। लेकिन मुझे लगता है सिक्स्थ राउंड में NIT आप विड्रॉ करते हैं तो ही इसमें पार्टिसिपेट कर पाएंगे,
बिल्कुल IITs में अपन फिफ्थ राउंड के बाद विड्रॉ कर सकते हैं और NITs में सिक्स राउंड के बाद अपन ने विड्रॉ किया तो अपन सी सेब में जा सकते हैं।
पार्टिसिपेट कर सकते हैं।
ये देख सकते हैं डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स को अपने को रिक्वायरमेंट रहेगी। टेंथ क्लास की मार्कशीट,
दोनों तरफ से भी डॉक्यूमेंट है, एक डॉक्यूमेंट के अलावा IIITs में जाना है तो आपको JEE मेन का एडमिट कार्ड है वो दिखाना नहीं है, बाकी सारे डॉक्यूमेंट सेम है। टेंथ की मार्कशीट है, date of birth certificate, twelfth की मार्कशीट है, कैटेगरी का सर्टिफिकेट है,
कैटेगरी सर्टिफिकेट में एक बात का ध्यान रखें कि category Category certificate 1 अप्रैल 2023 के बाद का होना चाहिए और सेंटर का कास्ट सर्टिफिकेट यहाँ पर लागू होगा।
very important, very important. देखो स्पेशली ये लिखा गया ओबीसी, नॉन क्रीमी लेयर और जनरल ईडब्ल्यूएस, इन दोनों के लिए अप्रैल एक 2023 के बाद का आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए और सेंटर का सर्टिफिकेट होना चाहिए।
बिल्कुल
बच्चों ने जिन्होंने बना रखा अभी तक रिन्यू नहीं करवाया, तुरंत अपना रिन्यू करवा लें।
बिल्कुल
लेटेस्ट डेट एक अप्रैल 2023 के बाद की होनी चाहिए। बाकी जो एस सी एस टी के बच्चे हैं वो उनका पुराना सर्टिफिकेट चलेगा और जिनके पास कोई रिजर्व नहीं है तो अपने आप ही जनरल में मान लिया जाएगा।
जनरल कैटेगरी में। इसके बाद अगर कोई फिजिकली हैंडीकैप्ड है तो उसका सर्टिफिकेट लगेगा। और क्रॉस बैंक चेकबुक ये इसलिए लिया जाता है कि अगर अपन विड्रॉ करते हैं तो उसी सेम अकाउंट में अमाउंट रिवर्स रिवर्ट हो जाएगी।
चेक को काट के उसके नंबर, अकाउंट नंबर चेक से आपको मिल जाएंगे या अगले को मिल जाएंगे जोसा को, या फिर पासबुक की कॉपी दे सकते हैं जिसमें बैंक अकाउंट की डिटेल हो।
इसमें इसमें बच्चे का अकाउंट होना जरूरी नहीं है, बच्चे के पेरेंट्स का अकाउंट नंबर हो तो वो भी चल जाएगा।
बहुत बढ़िया। उसके बाद में मेडिकल सर्टिफिकेट आपको देना होगा। मेडिकल सर्टिफिकेट जोसा की वेबसाइट पे फॉर्मेट दिया हुआ है, उसी से जाके किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में संपर्क करें, वहाँ आपका मेडिकल सर्टिफिकेट बन जाएगा।
ओसीआई सर्टिफिकेट या पीआईओ कार्ड ये भारतीय मूल के जो व्यक्ति हैं विदेश में रहते हैं उनके लिए, हाँ, बिल्कुल उन उनकी
फ्लाइट से उड़कर जाने वाले हैं, बाहर रहते हैं, उनके लिए अपने लिए लागू नहीं है। पासपोर्ट भी उन्हीं के लिए लागू है। सिटीजन सर्टिफिकेट, एडमिट कार्ड आप मेन की काउंसलिंग में जरूरत पड़ेगी, एडवांस में जरूरत नहीं है। और फिर आपका प्रोविजनल सीट अलॉटमेंट लेटर
जो भी आपको सीट अलॉट होगी उसका जोसा की साइट पर आएगा तो वो अलॉटमेंट लेटर आपको मिल जाएगा।
मिल जाएगा, वो भी आपके काम है। इंपॉर्टेंट नोट्स बताएं नीरज सर।
दस दिन के लिए विंडो ओपन रहेगी 19 जून से 28 जून तक, तो इन 10 दिन में अपन चॉइसेज फिल कर सकते हैं। और इसमें दो मॉक सीट अलोकेशन भी हैं। मॉक सीट में अपने को टेंटेटिव आइडिया हो जाता है कि कौन सी सीट अपने को मिल रही है।
इसके बाद candidates must lock their choices on before the last date of choice filling. If candidate do not lock their choices, last saved choices will be locked.
Locked automatically. यहाँ देखो इन्होंने मस्ट भी कर दिया डराने के लिए और यहाँ ऑटोमेटिकली भी लिख दिया है।
हाँ।
मैं आपको कहना चाहूँगा कि लॉक करने की जल्दबाजी नहीं करें, पूरे आप आश्वस्त हो जाते हैं, सबसे राय मशवरा कर लेते हैं, उसके बाद लॉक कर सकते हैं, अदरवाइज ऑटोमेटिक लॉक हो जाएगी।
It is the candidate's responsibility to log in to the JoSAA portal and check if a seat is allocated in a given round of seat allocation.
अब कोई भी आपको घर पे बताने नहीं आएगा बधाई देने की भाई साहब सीट अलॉट हो गई है।
हाँ,
वेबसाइट जोसा को आप बराबर विजिट करें, वहाँ कौन से राउंड में आपको क्या मिला है, क्या प्रोसेस फॉलो करना है, सब आपकी व्यक्तिगत जिम्मेदारी होगी। जोसा की तरफ से आपको अलग से कोई मौखिक या लिखित अलग सूचना नहीं भेजी जाएगी।
कुछ नहीं,
डाकघर का इंतजार, पोस्टमैन का इंतजार नहीं करें।
बिल्कुल बिल्कुल पूरा शेड्यूल दिया गया है कि किस दिन राउंड वन का रिजल्ट आएगा, किस दिन आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, किस दिन आपको फीस अपलोड फीस सबमिट करनी है, किस दिन राउंड टू स्टार्ट होगा। तो पूरा शेड्यूल है, उस शेड्यूल को फॉलो करें।
फिर आप सीट अलॉट है तो initial seat allotment intimation slip आप वहां से निकाल सकते हैं और सारे डॉक्यूमेंट्स आपके जो भी हैं, पहले ऑनलाइन रिपोर्टिंग होगी और उसके बाद में कॉलेज में जाकर फिजिकली रिपोर्टिंग करना होगा।
जैसे ही जोसा की काउंसलिंग कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद
फिजिकली प्रेजेंट होकर डॉक्यूमेंट्स अपने लेकर वहाँ रिपोर्टिंग करनी होगी, डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन होगा।
बिल्कुल
तो नीरज सर स्लाइड ने थैंक यू बोल दिया है और ये सारी डिटेल्स आप देख रहे थे JoSAA seat allotment JEE main 2023 और JEE एडवांस 2023 के क्वालिफाइड स्टूडेंट्स के लिए सीट अलॉटमेंट काउंसलिंग डॉक्यूमेंट्स की पूरी डिटेल्स। और इतनी महत्वपूर्ण डिटेल्स है कि इस वीडियो को आप अपने सभी साथियों जो JEE मेन में क्वालिफाइड हुए हैं, एडवांस में क्वालिफाई हुए हैं, उन तक शेयर कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे काउंसलिंग में अगर पूरी की पूरी सावधानी नहीं बरतें, जानकारियां पूरी नहीं हो, तो एक अच्छी सीट से वंचित रह सकते हैं।
बिल्कुल बहुत कम समय में काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है। जो भी बच्चे के दिमाग में सवाल रहते हैं कि वो सारे सवालों को यहाँ पर बताया गया है।
तो घुमा दीजिए इस वीडियो को शेयर बटन पर शेयर करके सभी अपने दोस्तों के साथ जो 2023 में JEE मेन या एडवांस में क्वालिफाई हुए हैं। फिर से नई इन्फॉर्मेशन के साथ आपसे मिलेंगे। नमस्कार।
नमस्कार।